तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग तो आज की इस वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं आप पोवा टू को यह टेक्नो की तरफ से आता है और यह स्पेशली गेमर्स के लिए टार्गेट किया गया है यह यह गेमिंग फून है इसमें जो स्पेसिफिकेशन पर लिए जो पर देखने को मिलती है और दोस्तों आप बता तूं कि वीडियो से हमेश्या की तरफ स्पोंसर किया सुभान मुवाइल ने जिनकी शोप है शादबाग लाहूर के अंदर अगर आप इंसे कोई भी मुवाइल पर चेस करना चाते हैं तो कर सकते हैं सामने स्क्र के पेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा चलिए गाइस में आपका टाइम ज्यादा वेस नहीं करता अपनी अन्बॉक्सिंग शुरू करते हैं सो गाइस यह है मेरे पास टेक्नो पोवा 2 का बोक्स सबसे पहले बोक्स के ओवर वीव की बात करें तो आप के सामने पोवा 2 लिखा गया है उसी के साथ उपर हमें उनエटिट की वरेंटी मिल जाती है और अगर लेफ साइट के बात करें तो यहां पर पोवा 2 के साथ हमें इसमें बारे चीश साइब की बारे चारज बड़ी बैटरी भी काफी mobile हों में देख चुके हैं इसकी performance काफी अच्छी मिलती है और उसी के साथ हमें इसमें 6.9 इंचिस का एक full HD plus का dot in वाला display मिल जाता है जो के काफी बड़े size का है और इसी में हमें एक 180 Hz का touch sampling rate भी देखने को मिल जाएगा और अब बात करें इसके camera's के बारे में तो इसमें जो main camera लगाया गया है वो 48 megapixel का AI quad camera setup लगाया गया है तो चलिए दोस्तों अब इसको open कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारी device जो हमें कैसी मिलती है तो box के उपर से मैं रैपर को remove कर लिया है box को open कर लेते है seal को break करते ही इसका box open कर लेते हैं और box open करते ही आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मिल जाती है हमें मारे device device को मैं रख लेता हूं side पे और box के अंदर देखते हैं कि हमें क्या मिलता है इस lid को मैं side पे रख लेता हूं और इसके नीचे मिल जाती है हमें हमारा case case की quality की बात करें तो एक normal quality का case इसमें रखा गया है, जो कि silicon का case है उसी के नीचे हमktó le釈 एक warranty card जाता है जिसमें 12 प्लस 1 मनत की warranty मिल जाती है और कुछ user guide paper word देखने को मिल जाता है paper word को मैं side पे dato एक टेक्नो का sticker मिल जाता है, जो को warranty के लिए हमें काम आएगा इससे में हमें केबल मिले जाती है、 आप देख सकते हैं, जो केबल हो, टाइप सी किनेक्टिविटी के साथ आती है, यर अंदर से औरिंज है, आप केबल को मैं साइट पर रख लेता हूँ,ाफी अच्छी बात है, कि हमें इसे के फ़ली देखने को मिले जाती है, जोका एक normal quality की है लेकिन अगर बात करें दूसरे ब्रैंड की तरफ से तो अब जो सभी ब्रैंड ने hand fee देना बंद कर दी है तो इसको मैं side पर रख लेता हूँ उसी के साथ हम देख लेते हैं इसकी power brake को और इसकी power brake के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं कि यह 18 watt के साथ आती है और mobile भी हमारा जो है वो हमें 18 watt की fast charging जो है वो sport करता है तो charger को मैं side पर रख लेता हूँ और box भी अब हम side पर रख लेते हैं और देखते हैं कि जो हमारे device है वो हमें कैसी मिलती है जो box पर हमें key specification मिलती थी वो हमें इसकी center में हमें एक line मिल जाता है और side पर texture मिल जाता है और camera's के बारे में बात करे तो पीछे AI को mention किया गया है 48 megapixel का quad camera setup है और उसके साथ नीचे टेक्नो पोवा की branding मिल जाती है और अगर इसके size की बात करें तो यह काफी बड़ा size रखा गया है यह एक हाथ से mobile use करने वाला नहीं है इसको अगर आपने use करना है तो आपको दूसरे हाथ कभी इस्तमाल करना पड़ेगा mobile मैंने on कर लिया है जब तक on होता है तब तक इसके overview के बारे में बात कर लेते हैं और अगर इसके right side पर देखें तो आप देख सकते है कि इसमें हमें side mountain fingerprint scanner मिलता है उसी के साथ हमें उपर वाली side पर इसके एक volume रोकर उपर वाली side बिल्कुल clean मिलती है left side की बात कर दो हमें इसमें sim tray मिल जाता है और अगर नीचे वाली side की बात कर दो इसमें हमें 3.5 mm का audio jack type C की connectivity और एक microphone मिल जाता है तो guys mobile हमारा on हो चुका है इसकी आप screen देख सकते हैं कि काफी बड़ी रखी गई है और इसके weight के बारे में बात कर दो इसका weight जो है वो इतना ज्यादा नहीं feel होता और अगर इसके hand feel की बात कर दो आप देख सकते हैं कि इसके hand feel है वो काफी बहतर है so guys अब मैं mobile को कर लेता हूँ setup मिलते है setup के बात so guys mobile हमारा setup हो चुका है सबसे पहले अगर इसके display के बारे में बात कर ले तो इसमें 6.95 इंचिस का एक बड़ा display हमें इसमें देखने को मिल जाता है और इसी के साथ इसमें एक punch hole वाला camera हमें मिलता है और इस punch hole में camera लगाया गया है 8 megapixel का और इसी के साथ हमें इसमें back में आपको बता चुका है इसमें quad camera setup मिल जाता है और अगर इसके RAM और ROM के variant के बारे में बात करो तो इसमें 6GP की RAM लगाई गई है front camera इसमें 8 megapixel का back camera इसमें 48 megapixel का लगाया गया है और इसी के साथ इसमें जो chipset लगाया गया है वो MediaTek की तरफ से आने वाला MediaTek Helio G85 का chipset है और इसकी बैटरी है वो काफी बड़ी रखी गई है इसकी बैटरी जो हमें 7000 mAh की मिल जाती है और इसी के साथ हमें इसमें 13W की fast charging भी देखने को मिल जाती है और इसकी screen की resolution की बात करें तो एक full HD plus 1080 pixels वाला display है और out of the box हमें इसमें जो software मिलता है वो Android 11 देखने को मिलता है और अब हम इसकी cameras को check कर लेते हैं कि इसके हमें जो cameras की quality है वो कैसी मिलती है तो guys मैंने इसकी camera को on कर लिया है इसकी front camera से हम एक picture को click करते हैं और देखते हैं कि हमें so guys अगर आप देख सकते हैं कि इसमें हमें जो front camera से picture को click किया है वो इसकी detail आप देख सकते हैं कि काफी अच्छी हमें देखने को मिल जाती है अगर इसके back cameras के बारे में बात करें तो इसके back camera से भी picture को click करके देख लेते हैं कि हमें जो quality है वो कैसी मिलती है यह इसके back camera से मैंने picture को click किया है और इसमें भी आप quality देख सकते हैं कि काफी अच्छी रखी है color saturation भी हमें अच्छी देखने को मिल जाती है अगर इसके moods के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसमें हमें short video, video, AI camera, beauty camera, portrait अब मैं portrait से भी आपको picture को click करके दिखा देता हूँ कि इसमें हमें जो quality है वो कैसी देखने को मिलती है तो guys आप देख सकते हैं कि portrait से मैंने picture को click किया है और इसकी back पे जो है वो आप देख सकते हैं कि blur कर दी है यानि कि इसमें जो ported है वो भी मनासब है और इसके साथ हमें इसमें एक super night mood भी देखने को मिल जाता है इसमें super night mood भी मैं आपको बता चुका हूँ कि हमें मिल जाता है इसकी quality जो है वो आपको check करवाँगा इसके review में और मैं कोशिश करओंगा जल्दी आपके लिए इसका review भी लेकर आऊ जिसमें आपको मैं इसकी gaming के बारे में बताऊँ कि इसमें हमें जो gaming performance है वो कैसी मिलती है तो यह especially यह phone gamers के लिए बनाया गया है ताके मेरी वीडियो के notification आपके notification बार भी आपको मिल सके और आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर सके और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इसे like जरूर करना उससे थोड़ा motivation मिल जाता है मैं आपको मिलूँगा किसी नए वीडियो में किसी नए मुबाइल के साथ अल्ला हाफिस